Hello everyone, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो हमने पढ़ चुके हैं simple diffusion, facilitated diffusion, active transport transport के बारे में। अगर आपने ये सब वीडियो नहीं देखे हो तो ये जाकर, ये वीडियो जाकर देख सकते हो, ये मेरे चैनल में अवेलेबल है, ठीक है। ये पूरा transportinplants का पूरा सीरीज चल रहा है, इसका प्लेलिस्ट भी है, वहाँ पर जाकर भी चेक कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम क्या करें ना, कंपैरिजन स्टडी करेंगे simple diffusion, facilitated diffusion and activetransport के बारे में। तो थोड़ा बहुत याद दिल, दिला देता हूँ कि क्या क्या हुआ था। सिंपल डिफ्यूजन हो या फिर फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन हो, तुम्हारा concentration along the concentration gradient में चलता था। मतलब क्या है ना, तुम्हारा वो सब हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में जाता था। सपोज तुमको ये बताया था कि मान लो दो बाल्टी है, ठीक है, यहाँ पर ज़्यादा पानी है, यहाँ पर कम पानी है, दिखा देता हूँ। यहाँ पर तुम्हारा ज़्यादा पानी है, यहाँ पर तुम्हारा कम पानी है। कुछ टाइम ऐसे यहाँ पर बीच में तुम छेद कर लिए कुछ, ठीक है, बीच में तुम छेद कर लिए, ठीक है, तो कुछ टाइम के बाद ये मिल जाएगा, मतलब इक्विलिब्रियम हो जाएगा, इक्वल इक्वल हो जाएगा। यहाँ पर एटीपी यूज हुआ क्या? नहीं, यहाँ पर एटीपी यूज नहीं हुआ। एटीपी यूज नहीं हुआ तो ये किस टाइप का ट्रांसपोर्ट है? पैसिव transport है। बोला था ना, active transport, A stands for active transport, A stands for ATP. तो एटीपी कहाँ पर लगता है ना, एक्टिव transport में। पैसिव transport में कहाँ, मतलब एटीपी नहीं यूज होता है। तो यहाँ पर एटीपी मतलब एनर्जी यूज नहीं हुआ, खुद ब खुद मतलब इक्वल हो गए, ठीक है, तो ये पैसिव transport हुआ। अगर तुमको कोई बोलेगा जो ये पानी है हायर कंसंट्रेशन, सपोज मान लो इसको हायर कंसंट्रेशन मान लो, ठीक है, तो तुमको कोई बोलेगा कि इस पानी को जो ये लोअर मतलब कम पानी है, ये जो ज़्यादा पानी है, सबको मिला के एक कर दो, तो तुम क्या करोगे, यहाँ पर एनर्जी यूज करोगे कि पंप करने के लिए, इस छेद है, ठीक है, इस छेद के थ्रू तुम पंप कर लोगे वो सब पानी को। तो पंप करने के लिए तुमको क्या चाहिए, एटीपी चाहिए। तो अगर तुम एटीपी यूज करोगे कुछ टाइम के बाद तुमको ऐसे देखने मिलेगा कि एक साइड तुम्हारा, एक साइड तुम्हारा पानी बहुत पूरा फुल है, एक साइड टोटली नहीं है, एक साइड टोटली नहीं है, तो एटीपी यूज हुआ। तो ये इसको किस टाइप का तुमको बोल सकते हो ट्रांसपोर्ट ना, एक्टिव transport, ठीक है। तो ये जो पैसिव transport होता है ये किस तरह से काम करता है ना, एलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, मतलब हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में आ जाएंगे खुद बे खुद, ठीक है, एटीपी यहाँ पर यूज नहीं हुआ। बट एक्टिव transport कैसे काम करता है ना, अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, अगेंस्ट मतलब लो से हाई जाएगा, नॉट हाई से लो, लो से हाई जाएगा तो अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट हुआ, ठीक है।
तो तुम्हारा फैसिलिटेड और सिंपल डिफ्यूजन में मतलब क्या डिफरेंस है मैं बोलता हूँ कि सिंपल डिफ्यूजन का मतलब तुमको एक अच्छा सा एग्जांपल दिया था कि स्प्रे, रूम स्प्रे ले लो, किसी कोने में स्प्रे कर दो, कुछ टाइम के बाद तुम्हारा वो रूम पूरा महकने लगेगा। ज़्यादा स्प्रे करोगे तो ज़्यादा महकने लगेगा, और ज़्यादा स्प्रे करोगे तो और ज़्यादा महकने लगेगा। कोई सैचुरेशन नहीं है। जैसे जैसे तुम कंसंट्रेशन बढ़ाओगे उत, मतलब उत, उतना ही स्मेल करेगा, कोई मतलब सैचुरेशन नहीं। मगर तुम्हारा फैसिलिटेड डिफ्यूजन हो, एक्टिव transport हो, वहाँ पर फैसिलिटेड डिफ्यूजन में कैरियर प्रोटीन होता है और एक्टिव transport में तुम्हारा पंप होता है, ठीक है। तुम्हारा फैसिलिटेड डिफ्यूजन में कैरियर प्रोटीन होता है या फिर परमिएज होता है और एक्टिव transport में तुम्हारा पंप होता है, ठीक है। जहाँ पर भी तुम्हारा ऐसे देखने को मिलेगा कैरियर प्रोटीन या पंप, वहाँ पर तुम्हारा सैचुरेशन आ जाएगा। क्योंकि सपोज मान लो चार तुम्हारा प्रोटीन है या फिर चार पंप है, एक दो तीन चार, अगर दो तुम्हारा मॉलिक्यूल पास करना है तो वो ठीक है, अगर तीन पास करना है तब भी ठीक है, चार पास करना है तब भी ठीक है। अगर दस प्रोटीन को पास करोगे तो इनिशियल तो ऐसे जा रहा होगा, मतलब rate of transport, then after some time ऐसे हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा ग्राफ। ग्राफ का बारे में बात कर रहा हूँ। इनिशियली रेट ऑफ transport बढ़ेगा बढ़ेगा, आफ्टर सम टाइम ये कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि भाई ये तो धक्का मुक्का मार के नहीं जाएँगे ना, वन बाई वन जाएगा। दस मॉलिक्यूल चार, अ, कैरियर प्रोटीन के थ्रू कैसे जाएँगे, एक जाएगा फिर एक वेट करेगा फिर दूसरे जाएगा, ऐसे ही जाएगा ना। अगर दो होगा तो वो साइमल्टेनियसली एक साथ निकल जाएँगे, रेट ऑफ transport मैक्सिमम होगा उस टाइम। मगर अगर दस या बीस या सौ मॉलिक्यूल होगा और चार कैरियर प्रोटीन होगा, चार एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है, तो पहले पहले तो तुम्हारा थोड़ा बहुत बढ़ेगा रेट ऑफ transport, मैक्सिमम रहेगा, देन कांस्टेंट हो जाएगा। तो हम आते हैं कि अगेंस्ट कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट, इसको पहले देखते हैं। अपहिल मतलब अगेंस्ट कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट। अगेंस्ट कौन काम करता है ना, एक्टिव transport. सिर्फ एक्टिव transport में अगेंस्ट कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट मतलब लो से हाई, लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन मॉलिक्यूल पास करेंगे, किस पे, सिर्फ एक्टिव transport. तुम्हारा सिंपल डिफ्यूजन या फैसिलिटेड डिफ्यूजन में हाई से लो जाएँगे, नॉट लो से हाई, हाई से लो जाएँगे, यहाँ से भी हाई से लो जाएँगे, मगर यहाँ पर एक्टिव transport से लो से हाई जाएँगे, ठीक है। एटीपी, एटीपी यूज होता है क्या, सिंपल डिफ्यूजन हो फैसिलिटेड डिफ्यूजन ना, यूज नहीं होता। हाई से लो जाएगा, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन में जाएगा, एनर्जी क्यों यूज होगा, मगर लोअर से हाई जाएगा तभी एनर्जी यूज होगा, ठीक है।
तुमको एक एग्जाम्पल भी दिया था सीढ़ी। सपोज तुम मान लो लोअर फ्लोर से हायर फ्लोर में जा रहे हो, ग्राउंड फ्लोर से तुम, अ, थर्ड फ्लोर जा रहे हो, तुमको थकावन ज़्यादा लगेगा, एनर्जी यूज तुम्हारा ज़्यादा होगा। जब तुम ऊपर से नीचे आओगे, हायर मतलब थर्ड फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर आओगे, हायर फ्लोर से लोअर फ्लोर आओगे, तुम्हारा इतना एनर्जी यूज नहीं होगा। एनर्जी तो यूज होगा मगर इतना यूज नहीं होगा जितना तुम्हारा लोअर फ्लोर से हायर फ्लोर में जाने के लिए यूज होता था। इतना थकावन भी नहीं लगेगा जब ऊपर से नीचे आओगे, ऊपर फ्लोर से नीचे फ्लोर के आओगे। जब नीचे से ऊपर जाओगे ज़्यादा तुम्हारा थकावन होगा, ज़्यादा तुम्हारा एनर्जी लगेगा। तो वैसे ही याद रख लो कि हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन में आएगा तो एटीपी यूज नहीं होगा, एटीपी यूज नहीं होगा। ये अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है ये दोनों, ठीक है, ये दोनों along the concentration gradient, along लिख देता हूँ, अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, मगर ये अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, क्योंकि, क्योंकि लो से हाई कंसंट्रेशन में मॉलिक्यूल मूव करते हैं। तो सैचुरेशन बोला था, यहाँ पर सैचुरेशन नहीं है सिंपल डिफ्यूजन में, क्यों? क्योंकि तुमको बोला था जितना तुम मतलब इसका कोई बैरियर नहीं है ना, जैसे इन सब का फैसिलिटेड डिफ्यूजन का बैरियर है, तुम्हारा चैनल प्रोटीन है, चार चैनल प्रोटीन होगा, दस मॉलिक्यूल होगा, सौ मॉलिक्यूल होगा, भाई कैसे पास करेंगे? वन बाई वन पास करेंगे ना, मतलब ऐसे धक्का मुक्का मार के तो सब एक साथ तो पास नहीं कर पाएँगे ना। तो एक टाइम के बाद सैचुरेशन आता है इन सब का, ठीक है। मगर इस, अ, सिंपल डिफ्यूजन में तो कोई बैरियर नहीं होता है, कोई प्रोटीन नहीं होता है, तो इसमें सैचुरेशन नहीं होता है। मगर फैसिलिटेड डिफ्यूजन, एक्टिव transport में सैचुरेशन होता है। और सिलेक्टिविटी, ये सिंपल डिफ्यूजन कोई मतलब भेदभाव नहीं रखता है भाई, जो भी हो जिसको भी स्प्रे करो वो इक्वली स्प्रेड कर देता है, मतलब हाई कंसंट्रेशन लो कंसंट्रेशन में छोड़ देता है। फैसिलिटेड डिफ्यूजन और एक्टिव transport ये बहुत सिलेक्टिव होते हैं। सोडियम पोटेशियम पंप के बारे में बोल देता हूँ एक्टिव transport का, ये नहीं कि वो सिर्फ सोडियम पोटेशियम है सोडियम पोटेशियम को transport करेगा, ऐसे नहीं कि क्लोरीन को पास कर देगा, ग्लूकोज को पास कर देगा या फिर दूसरे कुछ भी आयन को पास कर देगा ना, ऐसे नहीं होता है। मेम्ब्रेन प्रोटीन, मेम्ब्रेन प्रोटीन बार बार कह के मैं थक चुका हूँ। सिंपल डिफ्यूजन में कोई मेम्ब्रेन प्रोटीन नहीं होता है। फैसिलिटेड डिफ्यूजन में तुम्हारा कैरियर प्रोटीन या फिर तुम्हारा उसको बोलते हैं परमिएज होता है। एक्टिव transport में एक पंप होता है जिस जो पंप लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन को मॉलिक्यूल को पास कर पाता है, ठीक है। तो इस वीडियो में कंपैरिजन स्टडी पढ़ लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, ठीक है, ये याद रख लेना, इससे क्वेश्चन भी बन जाता है, ठीक है, नीट में एक दो बार आया भी है। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।